मैं, मैं इसमें कोई हिचकिचाती नहीं हुई कहने में कि आर्थिक आधार पर ही आरक्षण का मतलब है, क्योंकि आ, मतलब आप जब तक एक व्यक्ति को और एक ही परिवार में अगर वो आरक्षण जा रहा है तो वो नुकसान पहुंचाता है। किसको? उस पूरे नोशन को, उस पूरे बड़े सिस्टम को जिसमें हम चाहते हैं कि पिछड़ी जातियाँ जो हैं और अनुसूचित जाति जनजाति के लोग भी आगे आएँ, उस पूरे नोशन को, उस सिस्टम को, उस थॉट प्रोसेस को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचता है। जब तक हम ऐसा कुछ पहल नहीं करते हैं जिससे सबको हम ला सकें और इस समूह में डाल सकें, तब तक इसका फ़ायदा नहीं होगा। अब मुलायम सिंह यादव के ही बेटे को आरक्षण मिले और उनकी के बेटे को आरक्षण मिले और फिर उनके परपोते को आरक्षण मिले, तो ये तो एक परिवार की बात होके रह गई ना। आज भी ऐसे न जाने कितने अनुसूचित जाति जनजाति के लोग हैं जिनको आज तक, जिनके परिवारों को फ़ायदा नहीं मिला है, किसी एक पीढ़ी को भी नहीं मिला है। क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट इसीलिए लाने की बात हो रही थी, लेकिन हिम्मत नहीं है किसी पॉलिटिकल पार्टी में, हिम्मत नहीं है। उनको लगता है कि ये वोट बैंक उनकी खिसक जाने का जो डर है वो इतना हावी रहता है कि वो किसी की नाराजगी मोल नहीं लेना चाहते हैं। सीधा सपाट यही मामला है। अब विकास जी को मेरा भी आ, मेरी भी जाति दिख रही है। अब यही तो प्रॉब्लम है ना, वो मेरा मेरी भी जाति यहाँ पर लिख रहे हैं। देखिए, एक तरफ कोई आइडियोलॉजिकल बात करके कहता है कि ये भारत कभी इससे निकल पाएगा या नहीं, और आप ही में से लोग जब मेरी जाति लिख रहे हैं, मेरी जाति पूछ रहे हैं, कहाँ निकले हैं हम इससे? हम नहीं निकले, हम ऐसे हैं। Every society deserve gets the netas it deserves. हम हम हमारी सोच जब तक नहीं बदलेगी मौलिक रूप से, तब तक यही सब लिखा जाएगा, यही सब किया जाएगा, यही सोचा जाएगा। आप पहले जात पता करेंगे अपने कैंडिडेट की, फिर वोट डालने जाएँगे। और इसीलिए ये तीन चार लोग जो मेरी जाति लिख रहे हैं और मुझसे जाति पूछ रहे हैं, उनसे मेरा ये कहना है कि जाति के आधार पर आपको सड़क मिलती है क्या? सड़क में गड्ढे किस हिसाब से मिलते हैं? देखिए, जिस वजह से हम अपने नेताओं को चुनते हैं, उन पर, उस कसौटी पर उनको आंकने के लिए आपको काबिलियत देखनी होगी। जाति पर अटकिएगा तो आप न सिर्फ अपने आप को, अपने आसपास के, अपने लोकतंत्र को सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं। Greatest disservice to democracy is the fact कि आप जाति के आधार पर सोचकर वोट डालते हैं, या आप ये समझते हैं कि सामने वाला व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है, वो किस जाति से है ये महत्वपूर्ण है। और इसीलिए आप लोग भी मेरी जाति लिख रहे हैं और पूछ रहे हैं। <clears throat> ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। This is India. हम लोग बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं कि हमें जाति से ऊपर कभी उठेगा क्या भारत, लेकिन जब अपने पर आते हैं तो देखिए जाति पूछने लगते हैं, बताने लगते हैं, टाइटल पर ज़्यादा ध्यान देते हैं।
सब अगर हम नहीं सोच पाते हैं तो इसी को तो एनकैश करते हैं ना नेता, और इसी वजह से उनको ये डिवीजन सूट करता है। और इसीलिए आपको ये तय करना है, हमें ये तय करना है। कई लोग तो अपना जो इमीडिएट कैंडिडेट है उसकी जाति के आधार पर वोट देते हैं, इसीलिए पार्टियां जातीय समीकरण के हिसाब से कैंडिडेट फील्ड करती हैं। मतलब इस चुनावी क्षेत्र में इतने फीसदी ये कास्ट के हैं, इतने फीसदी ये कास्ट के हैं, तो ये दोनों एक साथ आ जाएंगे, तो इस कास्ट वाले को खड़ा करो तो वो जीतेगा। ये हम ही कराते हैं, ये हमारी सोच कराती है। और इसीलिए हमें इस चक्रव्यूह से अगर निकलना है तो जाति से ऊपर उठ के सबको वोट करना पड़ेगा। अंकुर पूछ रहे हैं कि do you think India will ever be free from casteism? देखिए, उम्मीद पर तो दुनिया कायम है और यहाँ पर उम्मीद पर भारत कायम है। तो एक दिन उम्मीद कीजिए कि जाति से ऊपर उठकर हम कुछ ऐसा सोच पाएंगे इस देश में कि जाति से ऊपर उठ के कम से कम हम वोट कर सकें और अपना प्रतिनिधि चुन सकें। देवेंद्र नरूला का एक सवाल है।